रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में अहले सुबह रांची पुलिस द्वारा छापेमारी की गई। बताया जा रहा है कि छापेमारी में पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा। छापेमारी का नेतृत्व रांची उपायुक्त और SSP कर रहे थे। इसमें SDM, city SP, city DSP, सदर DSP समेत कई DSP और थानेदार शामिल थे। मिली जानकारी के अनुसार जेल में बंद VIP के अपराधियों की संदिग्ध गतिविधियों के बारे में पुलिस को जानकारी मिली थी। इसके अलावा राजधानी रांची में बढ़ रही घटनाओं के मद्देनजर रांची पुलिस ने बुधवार सुबह 4 बजे बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार रांची में DSP, SSP के नेतृत्व में छापेमारी की। इस दौरान जवानों ने जेल के हर एक वार्ड को खंगाला, कैदियों के आसपास की जगह की भी तलाशी ली गई, लेकिन कोई आपत्तिजनक सामान बरामद होने की खबर नहीं है। हालांकि उनके पास से खैनी, ताश और सब्जी काटने वाला चाकू बरामद किया गया है।
जिले के केंद्रीय कारागार में नियमित रूप से निरीक्षण और नियमित रूप से इंस्पेक्शन सुपरविजन किया जाता है। आज सवेरे में किया गया इंस्पेक्शन उसी रूटीन प्रोसीजर का एक हिस्सा था। इस पूरे निरीक्षण के दरमियान जिले के सीनियर SP, city SP, जिले के SDO, अन्य पदाधिकारी तथा बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स के द्वारा जेल के अंदर के सभी वार्ड्स की एक एक कर कर तलाशी ली गई, निरीक्षण किया गया। आपत्तिजनक सामग्री नहीं बरामद हुई है। इस प्रकार की जो शिकायतें आती हैं तो उस पर केस बाय केस बेसिस पे स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन कराया जाता है। स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन के रिपोर्ट के अनुसार करेक्टिव एक्शंस लिए जाते हैं। तरह तरह के कैदी हैं, कोई वहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहा है तो वो अपने पास लंबी चौड़ी पुस्तकें रखता है, किसी को ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का एग्ज़ाम देना है, किसी को अपना 12th का एग्ज़ाम देना है, तो उस तरह से अब लोगों ने अपने पास पाठ्य पुस्तक सामग्री बड़े पैमाने पे रख रखा है। उसमें बहुत सारे रजिस्टर्स भी हैं, लोगों ने बहुत कुछ लिखा है, कई जगहों पे नोट्स है, कई जगहों पे आपत्तिजनक लिटरेचर हैं, नक्सल लिटरेचर हैं, तो जहाँ जहाँ पर वो आपत्तिजनक जैसा नजर आया उसको जब्त किया गया है। कुछ एक रजिस्टर्स में बहुत सारे नंबर्स मिले हैं तो उसको भी लिया गया है, जो कि टेक्निकल सेल में दिया गया है, उसको एक एक कर कर कॉल करके जो अग्रेतर कानूनी कार्रवाई होती है वह की जाएगी। प्लस पूरे के पूरे परिसर में CCTVs बड़े पैमाने पे लगा कर रखे गए, उन CCTVs की फुटेजेस का कोई कंटिन्यूसली अवलोकन कर रहा है कि नहीं, उसके DVDs ready हो रहे हैं कि नहीं। तो प्रमुख रूप से इन सभी चीज़ों का बहुत डिटेल इंस्पेक्शन किया गया था। यह बिल्कुल औचक निरीक्षण था, तो इस दृष्टिकोण से इसकी गोपनीयता को भी बरकरार रखा गया और पूरे इस जांच में किसी तरह की कोई आपत्तिजनक सामग्री नहीं प्रतीत हुई। और हम लोग यह प्रयास करेंगे कि नियमित रूप से इस प्रकार के इंस्पेक्शंस और इस प्रकार के सुपरविजन्स को हम लोग जेल में सुनिश्चित कराते रहें, ताकि वहाँ की सुरक्षा व्यवस्था और अंदर की जो आंतरिक व्यवस्था है वह पूरी मजबूत तरीके से स्थापित रहे।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।